स्वागत है दोस्तों आप सभी का Kirtiman Future Classes में। दोस्तों इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को सॉल्व कराएँगे जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं, तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, निन्यानवे सही पंचानवे बटे निन्यानवे गुणे निन्यानवे माइनस पंचानवे का मान है। देखिए दोस्तों आसानी से सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन क्या है तो निन्यानवे सही पंचानवे बटे निन्यानवे गुणे निन्यानवे माइनस पंचानवे, ठीक है दोस्तों। तो देखिए यह क्या है, यह एक मिश्रित भिन्न है, ठीक है। निन्यानवे सही पंचानवे बटे निन्यानवे यह एक क्या है, मिश्रित भिन्न है। तो इसको सबसे पहले सरल भिन्न में बदलेंगे, तो उसके लिए निन्यानवे का गुणा निन्यानवे में करेंगे तो निन्यानवे का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। प्लस क्या होगा तो प्लस पंचानवे हो जाएगा बटे निन्यानवे हो जाएगा, ठीक है। और गुणे क्या हो जाएगा तो निन्यानवे हो जाएगा माइनस का पंचानवे, ठीक है। देखिए यहाँ निन्यानवे से गुणा है, यहाँ पर निन्यानवे से भाग है, तो निन्यानवे से निन्यानवे कैंसिल हो जाएगा। क्या मिलेगा, निन्यानवे का स्क्वायर प्लस का पंचानवे माइनस का पंचानवे, ठीक है। तो प्लस का पंचानवे माइनस का पंचानवे कैंसिल हो जाएगा। क्या मिलेगा दोस्तों यहाँ से, निन्यानवे का स्क्वायर। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं ट्रिक की सहायता से, ठीक है। तो जैसे निन्यानवे का स्क्वायर निकालना है तो निन्यानवे का स्क्वायर कैसे निकालेंगे, इकाई का अंक क्या है दोस्तों, तो इकाई का अंक नौ है। नौ का स्क्वायर करेंगे तो नौ का स्क्वायर इक्यासी हो जाएगा। दहाई का अंक क्या है दोस्तों, तो दहाई का अंक नौ है। नौ का स्क्वायर करेंगे तो नौ नवा इक्यासी हो जाएगा। और जितने भी अंक आपको दिख रहे हैं इन सभी का आपस में गुणा कर लेना है। तो दोस्तों नौ नवा इक्यासी हो जाएगा, इक्यासी दूना कितना होगा तो एक सौ बासठ हो जाएगा। एक सौ बासठ को दाहिनी तरफ से एक अंक छोड़ करके लिख देना है और जोड़ देना है एक सौ बासठ, ठीक है। अब इसको जोड़ देना है, जोड़ देंगे तो एक हो जाएगा, आठ दो दस की जीरो हासिल एक हो जाएगा, छः एक सात एक हासिल आठ हो जाएगा, ठीक है। आठ में एक को जोड़ेंगे नौ हो जाएगा, यानी दोस्तों यहाँ से नौ हज़ार आठ सौ एक आएगा इसका सरलतम मान, ठीक है। यानी इसका मान क्या आएगा तो नौ हज़ार आठ सौ एक आएगा, यानी option number D right answer हो जाएगा। बिल्कुल आसानी से आप समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, चार बटे पाँच, छः बटे आठ, आठ बटे पच्चीस का महत्तम समापवर्तक यानी एच सी एफ क्या है। देखिए दोस्तों आसानी से सॉल्व करेंगे। यह सभी दोस्तों क्या है, भिन्न है, ठीक है। तो भिन्नों का एच सी एफ बराबर होता है, एच सी एफ यानी भिन्न का महत्तम समापवर्तक बराबर होता है अंशों का, ठीक है, अंशों का एच सी एफ फार्मूला है, ठीक है, एच सी एफ बटे हरों का एल सी एम, ठीक है। अगर आप भिन्नों का महत्तम समापवर्तक निकाल रहे हैं तो आप अंशों का महत्तम समापवर्तक निकालेंगे बटे हरों का लघुत्तम समापवर्तक निकालेंगे। तो अंश क्या है दोस्तों, चार छः आठ है, ठीक है, अंश है ना, तो चार छः आठ, ठीक है, चार छः आठ, इनका निकालेंगे आप एच सी एफ बटे हरों का लघुत्तम समापवर्तक यानी पाँच आठ और पच्चीस, ठीक है, पाँच आठ और पच्चीस का निकालेंगे एल सी एम, ठीक है, यानी लघुत्तम समापवर्तक, ठीक है। तो चार छः आठ का महत्तम समापवर्तक क्या हो जाएगा, वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या है जिसके द्वारा तीनों में पूरा पूरा भाग दिया जा सकता है, तो वह बड़ी से बड़ी संख्या दो है। तो चार छः आठ का महत्तम समापवर्तक दो हो जाएगा। पाँच आठ और पच्चीस का लघुत्तम समापवर्तक निकालेंगे, ठीक है, तो पाँच आठ और पच्चीस का लघुत्तम समापवर्तक क्या हो जाएगा, वह छोटी से छोटी संख्या क्या होगी जिसमें पाँच से भी भाग चला जाए, ठीक है, पाँच से आठ से और पच्चीस से भी भाग चला जाए, तो वह छोटी से छोटी संख्या दो सौ है, ठीक है, दो सौ। अगर आप ऐसे नहीं निकाल सकते हैं तो आप एलसीएम निकाल सकते हैं सिंपल सा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, दो बटे दो सौ हो जाएगा, ठीक है, इसका एलसीएम क्या आ जाएगा, दो सौ आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लेंगे तो दो एक नम दो, यहाँ से काटेंगे तो सौ बार में, तो दोस्तों यहाँ से एच सी एफ क्या आएगा, तो एक बटे सौ आएगा और यही क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगर आपको ऐसे निकालने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप निकाल सकते हैं एलसीएम, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि ए अनुपात बी बराबर सात अनुपात नौ और बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात पाँच है तो ए अनुपात बी अनुपात सी किसके बराबर है। ए अनुपात बी बराबर दिया गया है सात अनुपात नौ, ठीक है, और बी अनुपात सी बराबर दिया गया है तीन अनुपात पाँच। पूछा जा रहा है ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा। दोस्तों यहाँ पर आप बताइए कॉमन क्या है, यहाँ पर ए अनुपात बी है और यहाँ पर बी अनुपात सी है, कॉमन क्या है तो बी कॉमन है। हमको करना क्या होगा, जो कॉमन होगा उसके अनुपात को बराबर करना होगा। तो बी कॉमन है, हमें करना क्या होगा, बी के अनुपात को बराबर करना होगा। यहाँ पर बी का अनुपात नौ है और यहाँ पर बी का अनुपात तीन है। अगर हम इसमें तीन से गुणा कर देंगे तो बी का अनुपात नौ हो जाएगा और यहाँ पर बी का अनुपात नौ है ही। तो यहाँ से दोस्तों सात अनुपात नौ हो गया, तीन से गुणा करेंगे तो तीन त्रिक्का नौ अनुपात तीन पचे पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। देखिए बी का अनुपात बराबर हो गया। तो दोस्तों ए अनुपात बी अनुपात सी क्या हो जाएगा, तो ए का अनुपात सात है, अनुपात बी का अनुपात देखिए नौ है, बराबर हो गया है, तो बी का अनुपात नौ हो जाएगा, अनुपात सी का अनुपात क्या है तो पंद्रह है। तो दोस्तों यहाँ से सात अनुपात नौ अनुपात पंद्रह यही करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आसानी से आप समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दो संख्याओं का योगफल सोलह है तथा गुणनफल पचपन है, उनके व्युत्क्रमों का योग क्या है, यह पूछा गया है। देखिए दो संख्याओं का योग 16 है, मान लेते हैं पहली संख्या यक्स है और दूसरी संख्या वाई है, तो दोनों संख्याओं का योगफल, ठीक है, योगफल जो है 16 है तथा गुणनफल 55 है। पहली संख्या यक्स है और दूसरी संख्या वाई है, तो दोनों संख्याओं का जो गुणनफल दिया गया है, ठीक है, दोनों संख्याओं का जो गुणनफल दिया गया है वह 55 है और पूछा जा रहा है उनके व्युत्क्रमों का योगफल क्या होगा। तो पहली संख्या यक्स है तो यक्स का व्युत्क्रम यानी उल्टा क्या होगा, एक बटे यक्स होगा। दूसरी संख्या वाई है तो वाई का उल्टा यानी व्युत्क्रम क्या होगा, तो एक बटे वाई होगा, ठीक है। तो उनके व्युत्क्रमों का योगफल पूछा गया है, यानी one upon x plus one upon y का मान पूछा गया है। इसको सॉल्व कर लेंगे तो यक्स का गुणा एक में करेंगे यक्स हो जाएगा, वाई का गुणा एक में करेंगे तो प्लस वाई हो गया, नीचे का गुणा नीचे में करेंगे यानी यक्स इंटू वाई हो जाएगा, ठीक है। तो यक्स प्लस वाई का मान हमें पता है सोलह है बटे यक्स इंटू वाई का मान क्या है, पचपन है। तो दोस्तों यहाँ से सोलह बटे पचपन ही क्या होगा, उनके व्युत्क्रमों का योगफल होगा, ठीक है, यानी सोलह बटे पचपन, जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। एकदम आसानी से आप समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि tan फोर थीटा बराबर काट चालीस अंश माइनस टू थीटा है तो थीटा बराबर है। क्वेश्चन क्या दिया गया है, तो क्वेश्चन है दोस्तों tan फोर थीटा बराबर काट चालीस अंश माइनस टू थीटा और हमें बताना है कि थीटा का मान किसके बराबर है। देखिए दोस्तों सॉल्व करते हैं, ठीक है। Tan four theta is equal to cot है तो दोस्तों इसको क्या लिख सकते हैं, tan नब्बे अंश माइनस फोर चालीस अंश माइनस टू थीटा लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि tan नब्बे अंश माइनस थीटा बराबर क्या होता है, कॉट थीटा होता है। तो दोस्तों tan से tan कैंसिल हो जाएगा, क्या मिलेगा, four theta is equal to नब्बे अंश माइनस माइनस का अंदर गुणा कर देंगे तो चालीस अंश हो जाएगा, माइनस गुणे माइनस प्लस क्या हो जाएगा, टू थीटा हो जाएगा, प्लस का टू थीटा इधर आएगा तो माइनस का टू थीटा हो जाएगा, four theta minus two theta क्या मिलेगा, two theta is equal to, देखिए दोस्तों नब्बे में से चालीस को घटाएंगे तो पचास अंश मिलेगा, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा, पचास अंश बटे दो हो जाएगा, ठीक है। दो से भाग करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, पच्चीस अंश मिलेगा, ठीक है। थीटा का मान क्या है, तो थीटा का मान पच्चीस अंश है, यानी दोस्तों option number B right answer हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल तरीके से आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जब किसी संख्या को 24 से बढ़ाया जाता है तो वह स्वयं का 115 प्रतिशत हो जाती है, वह संख्या क्या है। मान लेते हैं कि वह संख्या यक्स है। जब किसी संख्या को 24 से बढ़ाया जाता है, वह संख्या यक्स है, तो यक्स को जब 24 से बढ़ाया जाता है तो वह स्वयं का 115 प्रतिशत हो जाती है। स्वयं यानी यक्स का 115 प्रतिशत हो जाते, प्रतिशत हटाएँगे तो नीचे सौ हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लेंगे तो यक्स प्लस चौबीस बराबर क्या हो जाएगा, पाँच से काटेंगे बीस पंचे सौ हो जाएगा, पाँच से काटेंगे तो तेईस हो जाएगा, ठीक है। यानी दोस्तों यहाँ से क्या मिलेगा, तेईस यक्स बटे बीस हो जाएगा। सॉल्व कर लेंगे तो चौबीस हो गया बराबर, ठीक है, तेईस यक्स बटे बीस प्लस का यक्स इधर आएगा माइनस का यक्स हो जाएगा, तो बीस का गुणा इधर करेंगे तेईस यक्स माइनस बीस यक्स हमें क्या मिलेगा, तो तीन यक्स बटे बीस हो जाएगा, ठीक है। तो चौबीस बराबर क्या हो जाएगा, तीन यक्स बटे बीस, सॉल्व कर लेंगे तो तीन इकन्नम तीन, तीन आठ चौबीस, बीस का गुणा आठ में करेंगे तो यक्स बराबर आठ दूनी सोलह यानी एक सौ साठ मिलेगा। तो वह संख्या क्या है, एक सौ साठ है, यानी option number A right answer हो जाएगा। सिंपल तरीके से समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ए तथा बी मिलकर किसी काम को आठ दिन में एवं बी तथा सी मिलकर उसे बारह दिन में पूरा कर सकते हैं। तीनों एक साथ मिलकर उसे छः दिन में पूरा कर सकते हैं। ए तथा सी मिलकर उस कार्य को पूरा करने में कितना समय लेंगे? ए तथा बी मिलकर किसी काम को आठ दिन में कर सकते हैं, ठीक है। ए और बी मिलकर किसी काम को आठ दिन में कर सकते हैं, बी तथा सी मिलकर, ठीक है, बी तथा सी मिलकर उसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं। तीनों एक साथ मिलकर, तीनों यानी A plus B plus C तीनों एक साथ मिलकर उस काम को छः दिन में कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम पूरा काम निकालेंगे। पूरा काम क्या रहा होगा, तो आठ बारह और छः का हम एलसीएम निकालेंगे। तो आठ बारह छः का एलसीएम क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। मान लेंगे कि पूरा काम चौबीस यूनिट रहा होगा। ए और बी मिलकर आठ दिन में चौबीस यूनिट काम करते हैं तो एक दिन में तीन यूनिट काम करेंगे। बी और सी मिलकर बारह दिन में चौबीस यूनिट काम करते हैं तो एक दिन में दो यूनिट काम करेंगे। A plus B plus C तीनों मिलकर छः दिन में चौबीस यूनिट काम करते हैं तो एक दिन में कितना यूनिट काम करेंगे, चार यूनिट काम करेंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों, ए और बी मिलकर एक दिन में तीन यूनिट काम करते हैं, जबकि A plus B plus C मिलकर एक दिन में चार यूनिट काम करते हैं। तो ए और बी मिलकर एक दिन में तीन यूनिट काम करते हैं तो तीन प्लस सी बराबर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। सी बराबर निकालेंगे तो चार में से तीन को घटाएंगे एक हो जाएगा, यानी सी एक दिन में एक काम करता है, ठीक है। पूछा गया है ए तथा सी मिलकर उस काम को कितने दिन में कर सकते हैं। तो बी और सी मिलकर, देखिए बी और सी मिलकर के एक दिन में दो काम करते हैं और जबकि A plus B plus C एक दिन में चार काम करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से क्या हो जाएगा, A plus B plus C की जगह पर हम रख देंगे दो और तीनों मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं तो चार काम करते हैं। तो यहाँ से ए बराबर क्या मिलेगा, चार में से दो घटाएंगे दो, यानी ए एक दिन में दो काम करता है, सी एक दिन में एक काम करता है। तो ए और सी मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे? तो एक और दो मिलकर तीन काम करेंगे। बोला गया है उस कार्य को पूरा करने में कितना समय लगेगा, कुल कार्य कितना है, चौबीस कार्य है। सी और ए मिलकर एक दिन में तीन काम करते हैं, यानी ए और सी मिलकर एक दिन में तीन काम करते हैं, तो तीन की रफ्तार से चौबीस काम करने में कितना समय लगेगा, चौबीस बटे तीन, तो तीन का नाम तीन, तीन आठ चौबीस, यानी आठ दिन में ए और सी मिलकर कार्य को पूरा समाप्त कर देंगे, यानी option number A right answer हो जाएगा। बिल्कुल आसानी से आप समझ गए होंगे। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी अगले वीडियो में। एक क्वेश्चन आपके लिए है, इसे सॉल्व करके इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा।
दोस्तों इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करिएगा और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।